हेलो एवरीवन, आज की कहानी है टोपी। आज हम इस कहानी का अत्यंत संक्षिप्त में सारांश पढ़ रहे हैं और ये क्विक रिवीजन भी है। इस कहानी के लेखक संजय जी हैं। यह कहानी एक लोक कथा है। यहाँ पर टोपी को शक्ति और इज्जत का प्रतीक बताया गया है। इस कहानी के जरिए लेखक दो बातें कहना चाहते हैं। यहाँ पर दो गोरैया जो हैं उनकी उदाहरण लेकर के इस कहानी को बताया गया है। बहुत ही खूबसूरत कहानी है, समाज को चित्रित करती है। इसमें पहला यह है कि कैसे शक्तिशाली लोग अपनी शक्ति का अनुचित प्रयोग करके अपना काम करवाते हैं और उनको उनका पूरा मेहनताना भी नहीं देते हैं। मेहनताना यानी उनका प्रतिफल भी उन्हें नहीं देते। काम करवाने के बाद जो उन्हें पैसे दिए जाते हैं, मजदूरी दी जाती है, वह भी उन्हें नहीं दी जाती है। लोग भी उनका काम पूरे मन से नहीं करते हैं। अगर उनके काम के बदले उन्हें पूरा मेहनताना दिया जाए तो वो अपना काम पूरी ईमानदारी और सच्चाई के साथ करेंगे। और इस कहानी में जो दूसरी बात है वह ये है कि अगर किसी काम को करने के लिए मन में दृढ़ इच्छा शक्ति हो, आपका लक्ष्य आपके सामने हो, तो कोई भी लक्ष्य असंभव नहीं होता है और कोई भी मुश्किल आपका रास्ता नहीं रोक सकती है। लेखक ने इसमें मुहावरों का बहुत शानदार प्रयोग किया है। हर बात को मुहावरों के द्वारा कहने की कोशिश की है। तो हमारी यह कहानी गौरा और गौरैया की जो कहानी है वह इस प्रकार से, इसका मैंने आज आपको सारांश।